हेलो फ्रेंज आप सब का स्वागत है मेरी यूटूब चनल श्वेतांकिट पे तो आज का ये व्लॉग है जो कि मैं बहुत ज्यादा अर्ली मॉर्निंग से शुरू कर रही हूं क्योंकि रात को ही मुझे पता चला कि मुझे सडलनी घर जाना पड़ेगा लड़ू को वैक्सीन लगनी थी तो मुझे रात में मैसेज आया रात की बारे बजे तो फटाफट मैंने पैकिंग की रात में ही और यहां से मुझे बाई ट्रेंज आना था तो काफी क्राउड रहता है सेंट्रल में कल्यान को सीस्टी के लिए तो हम पांच बजे घर से निकल गया चार बजे अब अब जारे गर वापस रिटर्न ममी के पास तो यह आये लिए हैं हम लोगो को स्टेशन आये थे हम लोगों को छोडने के लिए यह मेरी प्यारी से लड्डू सो रही है जो मैं चैल रही थी तो से लग रहा है मैं जूला जुला रही हूं तो यह मस्त सो गई ठंडी में अच्छा लगता है सुझे मैंने जैसे कि पहले भी काया मुझे स्मॉर्णिंग की च्रावलिंग नाइट की च्रावलिंग अच्छी रखती है यहां से हमें पगड़ दिया रिक्षा कुछी लंबा है इसलिए बाई रिक्षा जाना पड़ता है यहां हम ट्रेन पकड़ कि तक एक राउड ना रहे लट्डू के साथ में चावल करना है एन फाइनली हम पहुच गए विक्रॉली और एक आंटी थी जिन्हों ने बहुत हेल्प की नॉट ओनली वह एक आंटी बहुत सारे लोग थे जिन्हों ने बहुत जादा हेल्प की लाइक लगज भी होल्ड कि लेकि उत्रे वह बहुत अच्छा लगा मतलब पुंबई कर हमारे बड़े प्यारे होते हैं हम पहुच चुके हैं घर को मैंने कहां ताशी थोड़ा वीडियो रिकॉर्ड कर लो भाई या घर का भी पहुच चुके हैं हम लोग आथ मी बजा देगा ना अबी फारे साथी हैं हुच अबी फारे साथी नहीं है अब इसके बुपर फाण अपने नाना और अपनी नानी की जान हमारी रड्डू नानानी के पास आ गई है यह है नानी नाना और रड्डू है नैनो जीने मैं बुलाती हूं ऐसे ही काफी उसे बहुत जादा आने के बाद एकदम खेलने लगी मस्कुश हो गई थी और यहां प्राची पैचारी जो सदियों से केक की भूकी थी यहां केक खा रही है कि इसलिए खारी क्योंकि एक दिन पहले स्पिटी का बड़े था वो केक यह आते खाने पर लग गई और यह र अबड़ो अपने नाना के साथ खेल रही है तो आपको मेरा व्लोग कैसा लगा? कमेंट करके जरूर बताएं व्लोग काफी छोटा है लेकिन अच्छा है जादा बूर नहीं किया मैंने आप लोगो को कैसा लगा मेरा व्लोग? कमेंट करके जरूर बताएं न्यू हैं तो सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करना ना भूलिए चलिए मिलती हूँ बाद में